हेलो दोस्तों हावर यू यह है पॉली कैप का स्टैंड फैन है कूलर मोटर का जो आ होता है इसका सैप्ट और बूस्क दोनों ही खराब हो गया वह बहुत धिला हो रही है और आज बगर हो रही है तो इसका मैं सैप्ट और बूस्क चेंज करूंगा हाथा आप लोग देखो मैं इसको खोल रही हूँ ठीक है धीरे से खोल रही हूँ पहले देख लेता है क्याथई कितना exploration तो उसके बाद इसके और कार्ट लिया इसका साइड में रखता हूँ इसके बाद इसको इसका जो भूस है, इसको मैं निकलूंगा, देखिए दोनों भूस ही खरब हो गया, वह सामने जो देख रहे हो ओ निया भूस है, और उसके पहले मैं चेंज कर लेता हूं देखिए वो पूरा नवाला सेप्ट है मैं पहले खोल रखा था तो निया सेप मैं उसमें डाल रही हूँ देखिए पाइप में अच्छे तो मैं तुकि में फुस कर दिया हूं देखेंए मेरे हाथ में एक्साइट यह था मैंने बूश्य थीन करना पढ़ाए जो रहता है रीपीट में काड़ लेता हूँ बुस के और इसमें बढ़िया बाद है मैं इसको पांच मेशिंज से पांच करूंगा बुस्ट नया लागाने के बाद तो आप लोग देखिए कैसे पांच करता हूँ और पांच मेशिंज भी छोटा है आप लोग आके लाई वे बुस्ट चेंज कर सकते हो कोई दिकत बगार नहीं होगा तो इजीली हो जाएगा आप लोग देखते रहे हैं वीडियो काटना मत और मेरा यूट्यूब चैनल है गिरी एलेक्टिकल प्लीज लाइक एंड सस्क्राइब करना देखिए मैं रिपीट काट लिया हूँ है अब लोग देख सकते हैं और इस फिन में आप लोग एक सो आठनोब भई भी लागा सकती हो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है तो जद दर मैं एक साठनोब भई लागाता हूँ तो देखिए नया बूस में डाल दिया हूँ उसके बाद देखिए मैं पांच मेश में बहुत साइज का होता है थोड़ा सा मोटा थोड़ा सा पतला सब्सक्राइब है तो इस जो बूस्क यह है तो इसको इसमें डालूंगा देखिए मैं कैसे डालता हूँ तो आप लोग भी इस तरह से बूस्ट चेंज कर सकते हो इजिली कोई दिक्कत नहीं होगा और बहुत ही आसन है कोई प्रब्लेम नहीं होगा मैं बहुत ही पहले यूज किया हूँ शैप और बूस्ट तो मैं पहला ये वीडियो बना रही हूँ देखिए उसके बाद एस पि पाइप किया ओर चेक कर रही हूँ कि तो उसके बाद बूस्प लागाना के बाद इसके उपर लागाना होगा इस प्रिंग देना होगा तो उसके बाद ऐस उपर से मोबिल डालने के लिए पाइप जो लागाता है उसको छेद के एक छेद होता है उसमें घुसरने के बाद उसको अच्छी से पकड़ के मैं एक देखिए गुटी रेंज के मदर से उसको पेसर डालूंगा देखिए इस तरह से पेसर डालना है तो स्पिंग भी जदा दर नहीं होगा ओ ठिक ठक हो जाएगा देखिए मैं आच्छे से पकड़ने के बाद इसको अकला ही मैं कर रही हूँ दो लोक होगा तो बहुत ही आच्छ करने के बाद उसको जब पेसर दोगे तो देखिए काड गया वो अंप्लीट हो गया देखिए अब लोग दो मैं पांच किया हूँ उसके बाद सब भी पांच करने दोपांच करें फास्ट टाइम दोपांच करने के लिए थोड़ा टाइम लेगा उसके बाद बहुत आजी कोई दिख्कत नहीं होगा ठीक है देखिए मैं पांच कुलिफ होता है तो शाई मैं पांच किया हूँ देख सकते हो हो गया है मेरा पांच कॉंप्लिट हो गया देखिए इस एक साइड का जो भूश है ओका धकन कि तो अच्छे से इस तरह से बिठाना है उसके बाद जो पांच क्लीप है उसको लागडर देना है और नहीं दिन सोड़ा साइड हो गएं इसलिए नहीं घुज तो उसके बाद मैं इसको पांच मैंन मदद से अले सब्सक्रा आप दूंगा तो दीरे लिए दीर वह पांच होता है रहाएगा देखिए एक साइट एक पांच हो गया तो उसके बाद सेकेंड जो है ओवाँ पांच करूँगा ओसेकंड कॉम्पलीट होने के बाद तो और जो चार और रहाएगा ओछीशीली हो जाएगा और कोई दिक्कत नहीं होगा दो पांच करने के लिए थोड़ा आकेला बहुत टाइम लगता है क्योंकि स्पिंग है तो उसका पेशा रोजाओ बहुत ज्यादा रहता है इसलिए तो मेरा यूट्यूब चैनल है गिरी एलेक्टिकल प्लीज आप लोग लाइक एन सब्सक्राइ रहोंगा देखे दोनों जेंज किया हो और पोट चैनल होता है मैं पहली बात देख रहे हूं वह और यक्राट के लगता है पहुत अब जब मेने और जिनल पर लागाए a लिए देखे इसके बाद इसे पूरानी वाली में जो पाईप और वहासत हां मैं उसको डाल रही हूं और डालने से पहले जो हूं और भी एक बात देखना है कि साइट ज्यादा वहाद था उसको देखना है तो पहले मैं पीछे बाली ठाकन के जो वाइर बगार है उसको मैं डाल रही हूँ क्योंकि उसको फिटिंग करने के बाद सेप रोटा पूछ करके देखूंगा पीछे से तो स्टैंपिंग एंड रोटा दोनों ही सेम सेम है क्या गैप कितना है वो देखना है ठीक है नहीं तो स्पीड नहीं पाकड़ेगा देखि तोमेर थोड़ा साल कम जैदवा था तो उसको फ़शाद डाल के मैं ठीक कर दिया हूं तो यसका धकन भी लागा के उलेर शोक भी बाद नहीं देख गया तो बाक्यूंकि बीडियो बहुत बड़ा जा गएगा थो इसलिए तो आप लोग देखने में इंट्री तो एक फिटिंग किया था तो और भी एक ऐसर लागना था तो इसलिए खोल के उसको फिट से मैं फिटिंग किया हूं तो वीडियो में मैं नहीं दिखाया तो sorry दोस्त इसलिए तो क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए मैं उसको नहीं दिखाएगा थोड़ा सा इसके अंदर मोबिल डन नहीं क्योंकि फर्स्ट टाइम तो है थोड़ा उसका क्या बोलता है राष्ट बगरा थोड़ा रहता है तो इसलिए तो मैं कैपासिटर का जो लाइन है कैपासिटर जोड दिया हूँ उसके बाद चेक करूंगा कोई साउंड बगरा कुछ आ रहा है कि नहीं आ रही है देखिये सिरी श्रीज की मदद से जोड़ें देख कर ही हूँ है नहीं है देख सेकते हो कोई भी साउंड नहीं है आप लोग वीडियो में देख पार है यह मार्टर घूम रही है बहुत इजिली घूम रही है और इसके बाद इसको चेक करने के बाद इसको मैं पूरी फिटिंग के सामने भी थोड़ा सा मोबिल डाल दिएू और डास्ट बगड़ा जो होता है वो चला जाएगा तो इसलिए और कुछ भी नहीं साउंड है मोबिल डालने के बाद नहीं तो पहले फास्ट टाइम जो है थोड़ा सा साउंड करता है तो उसके बाद जो मैं कार्ड लिया था स्विच की आधा करके तो उसको मैं जोड़ दूंगा जोड़ने के बाद उसको डाइरेक्ट लाइन से मैं चेक करूंगा ठीक है तो मैं तार को ब्लू बाला से ब्लू बाला और रेड़ से रेड़ के जोड़ रही हूं उसके बाद उसमें ब्लैक टिप लागाऊंगा तो देखिए इस तरह से मैं ब्लैक टिप लाइने के बाद इसको कम्प्रीट करूंगा तो उसके धक्कन वगार सब कुछ लागा दूंगा तो देख लेए वह बहुत इजी है कोई दिक्कत नहीं है उसके बाद देखिए मैं डायरेट प्लाइग में लागाऊंगा ठीक है उ उसके बाद इसमें लागांगा देखिए घूम रही है और बहुत अच्छी से घूम रही है तो मेरा यूट्यूब चैनल है प्लीच लाइक एंड सब्सक्रीब करना और नोटिफिकेशन बेल आइगन को प्रेश करकर गया है देखिए घूम रही है कोई दिक्कत नहीं है तो